Hello everyone, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं बहुत ही लजीज और ज़बरदस्त आसानी से बनकर तैयार होने वाले chicken soup की recipe. और ये इतना ज़बरदस्त तैयार होता है कि बाद में आप रेस्टोरेंट्स में जाकर पीना छोड़ देंगे, खुद से घर में बनाएंगे और इन्जॉय करेंगे। तो recipe हमारी ये बिल्कुल सिंपल है, जितनी भी चीज़ें यूज़ होंगी सारी घर से होंगी और आपको एक एक चीज़ मैं अच्छे से समझाऊंगी। तो आप लोगों ने बस recipe को फुल वॉच करना है, स्किप बिल्कुल भी नहीं करना। और अगर हमारी ये soup की recipe अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अगर अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर चैनल को भी सब्सक्राइब करते जाएँ। तो चलिए अब हम अपने इस soup की recipe को बनाना करते हैं शुरू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए माशाल्लाह से सबसे पहले हमने यहाँ पर soup बनाने के लिए soup की yakhni पहले हम तैयार करेंगे। तो ये यहाँ पर हमने 300 ग्राम Boneless Chicken का लिया और ये हमने चेस्ट के पीसेस लिए हैं और थोड़े से ऊपर कट्स लगा लिए। तो बस अब हम यहाँ पर अपनी yakhni में कुछ चीज़ें डालेंगे, क्योंकि yakhni हमारी फीकी नहीं होनी चाहिए। Yakhni मज़ेदार होगी तो डेफिनेटली soup भी मज़ेदार ही तैयार होगा। अब इसमें सबसे पहले यहाँ पर जाएगा नमक। मैंने वन टीस्पून नमक लिया, आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर लें, कम खाते हैं ज़्यादा खाते हैं। और उसके अलावा यहाँ पर हमने वन टेबल स्पून भर के लहसुन अदरक का पेस्ट लिया और ये बिल्कुल फाइन पेस्ट लिया और फ्रेश हमने बनाया, ये हम इसमें डाल देंगे। और उसके अलावा लास्ट पे यहाँ पर जाएगा हाफ़ टेबल स्पून Oil, ये डाल देते हैं। और इससे हमारी yakhni बहुत ही ज़बरदस्त तैयार होगी। आप लोग बस जैसे जैसे मैं चीज़ें आपको बताती जा रही हूँ आप फॉलो करते जाएँ, बिल्कुल परफेक्ट मेजरमेंट्स के साथ मैं आपको इस soup की recipe दे रही हूँ। रेस्टोरेंट स्टाइल हमारे ये soup तैयार होगा। Yakhni के लिए देखें यहाँ पर soup में हमने जो चीज़ें डालनी थी सारी डाल दी हैं। अब इसमें जाएगा पानी। एक लीटर हमने पानी का लिया है, ये हम इसमें डाल देंगे। मैं आपको जग दिखा देती हूँ। ये वाला हमने एक जग लिया फुल पानी का, ये डाल दिया। हर घर में मौजूद होता है तो ये आप इसी जग की मेजरमेंट लेकर पानी डाल सकते हैं। और अब जस्ट हमने यहाँ पर मिक्स करना है और मिक्स करते हुए यहाँ पर अब हम अपनी yakhni को पकने के लिए छोड़ेंगे। तो उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो मैंने यहाँ पर अपना आईडी आपको दे दिया, आईडी को ओपन करें और जाकर फॉलो करें। और अब अच्छे से मिक्स कर लिया। बस अब हम यहाँ पर इसे तकरीबन सात से आठ मिनट के लिए मीडियम हाई फ्लेम पर पकाएंगे और उसके बाद जो हमारी बाकी की recipe है उसको कंटिन्यू करते हैं। तो लीजिए देखें यहाँ पर तकरीबन हमें सात से आठ मिनट हो चुके हैं कवर करके पकाते हुए। और देखें हमने बीच में जो लिड है वो हाफ़ खोल दिया था, नहीं तो अगर हम फुल बंद कर देंगे तो हाई फ्लेम पर हमारी जो सारी yakhni वो उबल कर बाहर आ जाएगी। तो आप लोग भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। और अब पहले साइड्स को साफ़ कर लेते हैं। और देखें यहाँ पर अच्छे से हमारी जो yakhni है वो तैयार हो रही है, आपको नज़र आ रहा होगा ट्रांसपेरेंट सा होता जा रहा है। और अब साथ ही हमने यहाँ पर एक अदद मैंने गाजर का लिया था बड़े साइज़ के लिए और इसको छोटा क्यूब में काट लिया। आप किसी भी शेप में काट के डाल सकते हैं, कोई मसला नहीं है। तो ये हम इसमें डाल देते हैं। अगर आप नहीं डालना चाहते तो स्किप कर सकते हैं, लेकिन थोड़े से जब इसमें गाजर के चंक्स आ जाएंगे तो और भी मज़े का हमारा soup लगेगा। अब देखिए यहाँ पर फिर से गाजर डाल दिया, मिक्स कर दिया। अब हम इसे यहाँ पर कवर करेंगे तकरीबन पाँच से छः मिनट के लिए और हम इसे पकाएंगे मीडियम फ्लेम पर। और फिर उसके बाद recipe को कंटिन्यू करते हैं।
अब तकरीबन यहाँ पर पूरे छः मिनट हो चुके हैं और अब हम यहाँ से कवर हटा देंगे कढ़ाई से हमारी। और देखें माशाल्लाह से बहुत ही ज़बरदस्त हमारा soup तैयार हो रहा है, अच्छे से आपको पकता हुआ नज़र आ रहा होगा। अब इस स्टेज पे हमने क्या करना है, आपने बात को गौर से सुना। इस स्टेज पे जो हमने इसमें chicken डाला है अपना बोनलेस, ये सारा निकाल लेंगे। और देखें इस तरह से, अभी मैं आपको बताती हूँ हम किस लिए निकाल रहे हैं। Chicken जो है हमारा अच्छे से टेंडर हो चुका है, तकरीबन 10 से 12 मिनट हुए हैं और ये जो हमारा chicken है वो अच्छे से पक गया, सारा निकाल लेते हैं। और अब हमने क्या करना है, सारा निकालने के बाद जो हमारा chicken है इसके हमने यहाँ पर रेशे कर लेने हैं। देखें क्योंकि soup के बीच में इस तरह से नहीं होंगे, जब हम हाथ से करके रेशे डालेंगे तो बहुत ही प्यारी सी लुक भी आ जाएगी और जो टेस्ट है वो तो औसम है ही। तो देखिए यहाँ पर अब हम फ्लेम को ऑफ़ कर चुके हैं। Chicken निकालने से फ़ौरन बाद हमने फ्लेम ऑफ कर दिया। अब जब हम इसमें दोबारा से chicken ऐड करेंगे तभी हम फ्लेम को ऑन करेंगे। Chicken जो है हमने मामा को पकड़ा दिया, वो मैं रेशे करके दे देंगे। और अब ये देखिए यहाँ पर हमने हाफ़ कप पानी का लिया और साथ ही 2 टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर का लिया। तो ये हम पानी के अंदर ऐड कर देंगे। और ये हम इसमें क्यों डाल रहे हैं, ये हम इसमें इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि जो soup की कंसिस्टेंसी है, जो soup का गाढ़ापन है वो हमारा कॉर्नफ्लोर डालने से ही आएगा, जैसे रेस्टोरेंट्स में डलता है। बिल्कुल एग्जैक्ट मैं आपके साथ Restaurant style recipe share कर रही हूँ, तो आप लोग भी इसको फॉलो करते जाएँ और बनाते जाएँ हमारे मज़ेदार soup. तो देखिए यहाँ पर हमारा कॉर्नफ्लोर का मिक्सचर तैयार हो गया। अब हम इसको साइड पे कर देंगे और जब हमारे रेशे होते हैं chicken के तो उसके बाद हम अपनी बाकी की recipe को कंटिन्यू करते हैं। तो लीजिए व्यूअर्स, देखिए फ्लेम को हमने ऑन कर लिया और जो हमारा chicken है उसके रेशे हो चुके हैं। तो अब हमने क्या करना है, ये देखिए मैं पहले आपको दिखा देती हूँ। प्लेट में अच्छे से हमने इसके रेशे किया। अब हम इसमें डाल देंगे, बिल्कुल नॉर्मल साइज़ के हमने रेशे किए हैं, अगर आप ज़्यादा पतले करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो देखें इस तरह से जब हम ये डालेंगे soup के अंदर तो बहुत ही अभी आपको नज़र आएगा कितनी प्यारी सी लुक आ जाएगी। तो आप इस soup की recipe को ज़रूर ट्राई करें। अब देखें साथ ही इसमें फ्लेवर के लिए हम 1/4 टीस्पून Black pepper Powder का डालें, ये डाल दिया और अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये ब्लैक पेपर हमने पहले क्यों नहीं डाली, पहले इसलिए नहीं डाली क्योंकि अगर हम पहले डाल देते तो जो हमारा soup है उसका कलर ख़राब हो सकता था, वाइट की तरफ से ब्लैक जा सकता था। लेकिन अभी जो कलर है soup का वो भी प्यारा आएगा और टेस्ट भी मज़े का होगा। देखिए chicken और ब्लैक पेपर डालने के बाद हमने अच्छे से मिक्स करते हुए 2 से 3 मिनट हाई फ्लेम पर पका लिया। और अब देखिए आप यहाँ पर माशाल्लाह से कितनी ज़बरदस्त हमारी soup की लुक आ गई है। और वैसे भी सर्दी बहुत बढ़ चुकी है तो बहुत ही हेल्दी रहता है हमारे ये soup. अब ये देखिए हमने जो कॉर्नफ्लोर का मिक्सचर अपना बनाया था, तो आप आपने यहाँ पर एक बात का ख्याल रखना है, जब आप इसे डालने लगे तो उससे पहले एक बार मिक्स कर लें क्योंकि जो कॉर्नफ्लोर है वो नीचे बैठ जाता है। तो देखिए हमने अच्छे से मिक्स करते हुए अब एक हाथ से डालते जाएंगे और दूसरे हाथ से मिक्स करते जाएंगे। ये नहीं है कि सारे एक ही बार डाल दें, थोड़ा थोड़ा करके डालें और कंटिन्यूसली मिक्स करते हुए डालें इस तरह से। अब देखें माशाल्लाह से कॉर्नफ्लोर डालते ही एक मिनट के अंदर अंदर आपको नज़र आएगा जो हमारा soup है उसकी मज़ेदार सी कंसिस्टेंसी हो जाएगी। और देखिए माशाल्लाह से कॉर्नफ्लोर हमारा सारा डाल चुका है, अच्छे से हमने मिक्स कर लिया। अब हम इसे यहाँ पर एक मिनट तक पकाएंगे। तो अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें और साथ ही साथ वीडियो को भी लाइक किया करें और फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ भी ज़रूर शेयर किया करें।
देखिए माशाल्लाह से अब यहाँ पर तकरीबन एक से दो मिनट हो गए कॉर्नफ्लोर डाल के हमने पका लिया। अब इसमें यहाँ पर जाएगा एक अदद मैंने अंडा लिया और इसको बीट कर लिया। ये हम इसमें डालेंगे, एक हाथ से मैं डालती रहती हूँ और दूसरे हाथ से मैं मिक्स करती रहेंगी। तो बस इसी तरह से आप फॉलो करते जाए। और अंडा हम यहाँ पर क्यों डालें, वैसे अगर आप चाहते हैं स्किप करना आप कर सकते हैं, लेकिन अंडा डालने से जो soup है हमारी उसकी लुक और मज़ेदार सी हो जाती है, देखने में और प्यारा लगता है। देखें जो इसके अंदर छोटे छोटे से रेशे लगते हैं वो chicken के नहीं होते, दरअसल वो अंडे के होते हैं, तो उससे भी ज़्यादा खूबसूरती आती है। तो इसी वजह से हम इसमें अंडा डाल रहे हैं। और देखिए अब मैं आपको चम्मच में लेकर दिखा देती हूँ कितनी ज़बरदस्त बिल्कुल कंसिस्टेंसी हमारी परफेक्ट हो चुकी है यहाँ पर soup की। और वैसे भी आजकल बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ रही है, तो सर्दी में कुछ गर्म खाने का दिल करता है, कुछ मीठा खाने का दिल करता है, तो क्यों ना गर्म में soup हो जाए और कुछ मीठे में गाजर का हलवा हो जाए, जो मैं आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ। अब यहाँ पर इसमें कुछ सॉस जाएगी। वन टेबल स्पून हमने सोया सॉस का लिया, half table spoon chilli sauce और उसके अलावा वन टेबल स्पून ही विनेगर लिया, ये डाल देंगे और अब अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर भी आप एक बात का ख्याल रखिए, जो तीनों सॉस हमने इसमें डाली है ये सर्विंग के टाइम पे टाइम पे भी सर्व की जाती हैं, तो आप उस टाइम पे भी यूज़ कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। और अब यहाँ पर माशाल्लाह से हमारा ज़बरदस्त chicken soup बनकर तैयार हो चुका है। अब बस हम इसे डिश आउट करते हैं गर्मा गर्म soup को और आपके साथ इसकी फाइनल लुक शेयर करते हैं। तो लीजिए व्यूअर्स, देखें माशाल्लाह से हमारा बहुत ही ज़बरदस्त मज़ेदार और झटपट chicken soup बनकर तैयार हो चुका है। और देखें माशाल्लाह से इसकी तो लुक ही जस्ट काफ़ी है कि इसको देख के पी लिया जाए। अगर आपके घर में कोई soup पीना पसंद नहीं भी करता तो मैं, मैं आपको इस बात की गारंटी देती हूँ कि जब वो इस लुक को देखेंगे तो ज़रूर से पियेंगे और इन्जॉय भी करेंगे। तो आपने बस क्या करना है, recipe को शुरू से लेकर एंड तक फॉलो करना है। मैंने आपको एक एक चीज़ अच्छे से समझा दिया कि किस तरह से आप घर में अपना Restaurant Style Soup बना सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं और इस सर्दी से भी बच सकते हैं। तो अगर आपको हमारी इस soup की recipe अच्छी लगे, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल पर नहीं है चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब कर दें। तो फिर नेक्स्ट किसी मज़ेदार सी वीडियो से मुलाकात होगी, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।